Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज गाइज मैं आप लोगों के साथ जो रिव्यू शेयर कर रही हूँ वो है MYGLAMM के कुछ प्रोडक्ट्स का। तो ये जो प्रोडक्ट्स हैं गाइज, ये मैंने MYGLAMM की साइट से डायरेक्ट परचेज़ किए हैं। MYGLAMM पर इस टाइम पर बहुत अच्छे अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं क्योंकि ये प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में भी हैं। तो ये जो प्रोडक्ट्स हैं ये आपको फेसबुक एंड यूट्यूब स्क्रॉल करते टाइम पे बहुत सारे ऑफर्स वगैरह में मिल जाएंगे। तो वहाँ से गाइज़ मैंने देखा था MYGLAMM का matte lip liner and eyeliner in just rupees one. तो ये मैंने वहाँ पर जाकर देखा तो कुछ सर्वे टाइप होता है कि आपको वो सर्वे करना होता है। उसके अलावा आपको वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसका शिपिंग चार्ज होता है। उसमें अगर आप कोई और प्रोडक्ट इस तरीके का परचेज़ कर लेते हैं तो वो शिपिंग चार्ज आपको नहीं देना होता। तो मैंने वहाँ से गाइज़ ये वाला जो काजल है इसको मैंने परचेज़ किया। आप देख सकते हैं थ्री नाइन्टी फाइव रुपीज़ यहाँ पर प्राइस मेंशन किया है, बट मैंने जो इसे वहाँ से परचेज़ किया गाइज़ टू फिफ्टी रुपीज़ में किया। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अफोर्डेबल रेंज के लगे मुझे ये सारे प्रोडक्ट्स की। टू फिफ्टी रुपीज़ में आपको काजल भी मिल रहा है, मैट लिप लाइनर भी मिल रहा है एंड एक आईलाइनर भी मिल रहा है। अब बात आती है इन प्रोडक्ट्स की कि इन्हें हमें परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, किस तरीके के प्रोडक्ट्स हैं, अफोर्डेबल होने के साथ में वर्थ प्रोडक्ट्स हैं या नहीं हैं। तो मैं बात करती हूँ सबसे पहले गाइज़ अपने इस सुपर फूड्स काजल की। तो यहाँ पर जो मेरा शेड है वो है जेट ब्लैक। तो ऑब्वियसली मुझे काजल जो है वो जेट ब्लैक में ही ज़्यादा पसंद है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल नेचुरल अवोकाडो का इसमें यूज़ हुआ है एंड साथ ही साथ स्मज प्रूफ है, वाटर प्रूफ है एनरिच्ड विद विटामिन ई है। तो जब भी काजल की बात आती है स्मज प्रूफ वाटर प्रूफ सभी वहाँ पर मेंशन कर देते हैं, बट वो होते नहीं हैं जब आप लोग उसे यूज़ करते हैं। तो मैं इस काजल की बात करूँगा, लिटरली मुझे टू फिफ्टी रुपीज़ में बेस्ट काजल लगा है ये। ये हंड्रेड परसेंट स्मज प्रूफ है, वाटर प्रूफ है। समर्स की अगर मैं बात करूँ, समर्स में तो डेफिनेटली आपको काजल अप्लाई करते ही आधे घंटे में पता चल जाता है कि वो वाटर प्रूफ है या नहीं है। बट क्योंकि विंटर्स हैं तो मैंने नाइट केयर रूटीन में जब जाके अपना फेस क्लीन किया फेस वॉश से, तो गाइस ये काजल मेरा बिल्कुल भी नहीं हटा था, एज इट इज़ लगा हुआ था। उसके अलावा मुझे इसको जो है मेकअप रिमूवर से ही क्लीन करना पड़ा, उसके बाद मेरा काजल जो है रिमूव हुआ। स्मज प्रूफ है, एक बार आप इसका स्ट्रोक लगा लेंगे, टेन मिनट्स उसको सूखने दीजिए, बिल्कुल भी टच मत कीजिए। उसके अलावा गाइज वो बिल्कुल भी स्मज आपका काजल नहीं होगा। बेस्ट क्वालिटी का मुझे काजल लगा। सबसे पहले मैंने इसको अपने हाथ पर भी अप्लाई करके देखा था, एक स्ट्रोक बना करके। उसके अलावा गाइज बर्तन भी साफ कर लिए, सब कुछ कर लिया और मेरा काजल जो है ना वो एज इट इज़ लगा हुआ था। तो बेस्ट क्वालिटी का काजल लगा है मुझे ये अफोर्डेबल रेंज में इन जस्ट रुपीज़ टू फिफ्टी में बहुत अच्छे वाला ये काजल आपको मिल रहा है। तो आप भी इस काजल को एक बार MYGLAMM के सुपर फूड काजल को ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा गाइज। एंड उसके अलावा मैं बात करूं तो ये है हमारा आई लाइनर पेंसिल, ये मैट में है गाइज आई लाइनर पेंसिल। तो ये इस तरीके के कार्डबोर्ड पैकेजिंग में आता है। फोर फोर्टी फाइव रुपीज़ इसका प्राइस है। इनर पैकेजिंग इस तरीके की पेंसिल है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। इसमें शेड की अगर मैं बात करूँ, प्रॉम नाइट मेरा शेड है, ये आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, कुछ इस तरीके का ब्लूइश शेड है। एंड इसकी अगर मैं बात करूँ गाइज़ तो ये आप देखिए, ये है शेड जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है आइज़ पर। ब्लैक के अलावा अगर आप कोई इस तरीके का लाइनर पेंसिल अपने लिए रखते हैं तो एक ये शेड हुआ, एक पीकॉक ग्रीन हुआ, बहुत ज़्यादा क्लासिक लगते हैं। तो ये वाला जो शेड है, इसके अलावा यहाँ पर मेंशन किया है लॉन्ग लास्टिंग है, जो कि बिल्कुल भी नहीं है। मैंने इसको अप्लाई किया और गाइस बिल्कुल भी लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, बहुत जल्दी स्मज हो जाता है अप्लाई करने के बाद। मैंने इसको भी टेन मिनट्स तक रहने दिया था, बट ये बिल्कुल भी नहीं रुका और बहुत ज़्यादा ये आपकी आइज़ पर फैल जाता। तो जिस हिसाब से इसका प्राइस है, हालांकि मैंने तो इसे इन Just Rs. 1 में ही परचेज़ किया है, बट अगर यहाँ पर जो प्राइस मेंशन किया है फोर फोर्टी फाइव रुपीज़, तो उसके अकॉर्डिंग तो ये मुझे बिल्कुल भी नहीं लगा है। हाँ, बस इतना है कि आप अपना उतना ही इसको यूज़ कर सकते हैं। विंटर सीज़न के लिए बेस्ट है, बट समर्स में मुझे नहीं लगता ये ज़्यादा टाइम तक चलेगा। अब बात करते हैं गाइज हमारे लिप लाइनर की। तो ये है हमारा लिप लाइनर जिसका कि शेड है, ये यहाँ पर आप इसका प्राइस देख सकते हैं फोर फोर्टी फाइव रुपीज़ एंड ये यहाँ पर शेड मेंशन किया गया है। पेंसिल की अगर मैं बात करूँ तो सेम यही वाली पेंसिल है जो ये लाइनर वाली पेंसिल आप देख सकते हैं एंड पीछे ये इसका शेड नज़र आ रहा है। तो ये पेंसिल मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है, ये आप देख सकते हैं। अ, हल्की सी मरून शेड में है ये, जो कैमरे में इतना क्लियर नहीं आ रहा है, तो ये मरून शेड में है गाइज। और इसकी भी अगर मैं बात करूं, अगर आप मैट लिपस्टिक यूज़ करेंगे तो ये ज़्यादा देर, क्योंकि ये आउटलाइंस में यूज़ की जाती हैं, तो ये इनका थोड़ा ये आता है गाइज कि अगर इनकी स्टिंग पावर अच्छी नहीं है तो भी टिक जाती हैं ये आपके लिप्स पर, क्योंकि ये जस्ट आउटलाइंस हैं, बाहर की तरफ यूज़ होती हैं। अगर आप खाना भी खा रहे हैं, पानी भी पी रहे हैं, तो वो भी ज़्यादा देर नहीं, मतलब हटती नहीं है इतनी जल्दी से। तो ये मुझे ठीक लगी क्योंकि मैंने इसको अप्लाई किया तो ये मेरी आराम से फोर फाइव आवर्स तक इसकी स्टेइंग पावर मुझे नज़र आई है। ग्लाइड की अगर मैं बात करूं तो अल्ट्रा स्मूथ फार्मूला है, बहुत इजीली ग्लाइड हो जाते हैं ये सारे ही प्रोडक्ट्स। तो जो हैं गाइज प्रोडक्ट्स काफ़ी अफोर्डेबल रेंज के हैं एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। एक इस वाले मैट आई लाइनर को, पेंसिल को छोड़ करके लिप लाइनर भी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। काजल तो इनका बेस्ट क्वालिटी का है, तो एक बार आप इन चीज़ों को ट्राई करके ज़रूर से देख सकते हैं। I hope कि मेरा ये जो वीडियो है ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you guys, bye bye.